Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। दोस्तों कैसे हो आप लोग? हाँ, बहुत अच्छे, सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। फटाफट से अपने सेशन को स्टार्ट कर देंगे। आज हम लोग रिवीजन लेने वाले हैं, फास्ट ट्रैक रिवीजन, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो आपके लाते हैं हम रोज मंथन में, आज उनका रिवीजन करने वाले हैं। फटाफट से जुड़ने का काम कर लेंगे। यूपी कैटेट हो, चाहे एमपीआरई हो, चाहे नाबार्ड, चाहे ibps afo या किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है मंथन, क्योंकि इसमें हम लोग जो सब्जेक्ट हैं वो कौन कौन से, चाहे हमारे क्रॉप फिजियोलॉजी हो, forestry हो, agriculture engineering हो, मेटेरोलॉजी हो, साथ में fisheries, sericulture, apiculture, लैकल्चर, इन सब के क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं। फटाफट से जुड़ने का काम कर लेंगे। बच्चा जिसने अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में ऐप को डाउनलोड कर लो। डेली आपको क्विज मिलती है, जैसे आप यहाँ क्वेश्चन लगाते हो, आपको यहाँ पर भी सब्जेक्ट वाइज क्विजेज रोज मिलती हैं, यहाँ से भी आप क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेंगे। जल्दी से आ जाते हैं क्वेश्चन पे, जल्दी जल्दी से आंसर देना शुरू कर देंगे। ठीक है, चलो जोश के साथ में रुके रहेंगे, फटाफट से आंसर देंगे। ठीक है, चलो बताओ बेटा, ड्राई फार्मिंग अगर हम लोग बात करते हो तो मैक्सिमम ड्यूरेशन क्रॉप की कितनी रखनी चाहिए? हाँ, अगर हम लोग ड्राई फार्मिंग की बात करते हो तो ड्यूरेशन कितनी रखनी चाहिए? बिल्कुल आंसर आने लग गया। आंसर कितना हो जाएगा बेटा? आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, सभी का आंसर सही आने लगा, बिल्कुल पचहत्तर दिन, पचहत्तर दिन, पचहत्तर दिन बेटा, पचहत्तर की पचहत्तर क्या हमारा ड्राई फार्मिंग है तो पचहत्तर दिन। ठीक है, अगर हम लोग वही ड्राई लैंड फार्मिंग की बात करोगे, ड्राई लैंड में बेटा एक सौ बीस दिन, कितना हो जाएगा? एक सौ बीस दिन। ठीक है, और वहीं हम लोग जब बात करते हो किसकी बेटा, रेनफेड फार्मिंग, तो ग्रेटर देन वन ट्वेंटी। ठीक है ना, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला बेटा हमारा क्वेश्चन है, कौन से स्टेज में स्मॉल फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बन जाते हैं? Small finger like structure, small finger like structure है इरोजन, बिल्कुल इरोजन है बेटा। इरोजन से डायरेक्ट आ गए यूपी कैटेट में पांच क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन इरोजन से ही आ गए, वो भी एकदम लाइन से। जैसे ही आप उठाएंगे ना, हमने जो जो पॉइंट बताए थे, स्लैश इरोजन किसमें होता है आपको पता है, अच्छा डेथ ऑफ फार्मर किसे कहते हो, सीथ इरोजन को, ये सब बताए थे ना, बिल्कुल same question as it is आपको मिल गए थे। बिल्कुल आंसर हो गया, आंसर बिल्कुल सही है सभी का, गुड, सभी लोग सही बेटा। जो हमारा क्या होता है, रिल इरोजन होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हो, स्मॉल फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बोलते हो। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर हम लोग बात करते हो बेटा किसकी, जब हम लोग बात करते हैं constant caused by sub soil, sub soil का मतलब नीचे वाली सॉइल जब बहुत हार्ड हो जाती है, ऊपर वाली सॉइल, तो हम लोग उसे काटने के लिए कौन सा यूज करते हो plough, chisel plough, disc plough, zero tillage या फिर मिनिमम टिलेज। तो बात याद रखना बेटा, बहुत हार्ड पैन को तोड़ना है, है ना, हार्ड पैन को तोड़ना है, किससे तोड़ोगे? बिल्कुल सही बेटा, चिसेल प्लाउ। किसको? Chisel plough. आंसर सभी का सही है बेटा, चिसेल प्लाउ, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कितना करता है ये भी याद रखना, लगभग जो है साठ से सत्तर सेंटीमीटर, साठ से सत्तर सेंटीमीटर। जितने भी प्लाउ किसमें आएंगे? प्राइमरी में। किसमें आएंगे? प्राइमरी में, बाकी सब सेकेंडरी में, याद रहेगा। चलो आ जाओ अगले क्वेश्चन पे बेटा। अगला हमारा क्वेश्चन है, जो हमारा प्रेशर जनरेट होता है, एक होता है लो प्रेशर जोन, एक हाई प्रेशर जोन। अगर बीच में प्रेशर हाई है तो क्या बोलोगे, अगर बीच में प्रेशर बेटा लो है तो हम लोग क्या बोलोगे, जल्दी से बता दो। और ये जो पूछा गया है इसमें सेंटर पे कैसा प्रेशर, हाईएस्ट प्रेशर है, सेंटर पे हाईएस्ट प्रेशर है और किनारे प्रेशर यहां पर लो है। अगर बीच में लो हो जाए और किनारे हाई हो जाए तो उसे क्या बोलेंगे? बिल्कुल आंसर आने लग गया, गजब गजब, बिल्कुल बेटा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल हाँ। अगर ये है तो ये हमारा एंटी साइक्लोन है, क्या है, एंटी साइक्लोन। और साइक्लोन में क्या होता है, बीच में लो प्रेशर जनरेट होता है, बीच में लो प्रेशर किसमें जनरेट होगा, ये हमारा साइक्लोन में होगा। बिल्कुल आंसर सभी का सही है, याद कर लेंगे। और ये हमारा आंसर क्या हो जाएगा, एंटी साइक्लोन। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला बेटा है seed coat derived from, seed coat किससे डिराइव्ड, टेस्टा, एम्ब्रियो या फिर इंडोस्पर्म या फिर न्यूक्लियस। जल्दी से आंसर लाओ, हाँ जल्दी से आंसर लाओ। गजब, बिल्कुल सही है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। हाँ, सॉइल मॉइस्चर को कंट्रोल करने के लिए कौन से प्लाऊ का यूज करेंगे? बेटा सॉइल मॉइस्चर प्लाऊ से क्यों तुम बढ़ाओगे ये बताओ। प्लाऊ का मतलब होता है खोदना, ठीक है। जब आप खोद रहे हो तो मॉइस्चर कैसे कंजर्व करोगे? टिलेज, वो जो आप प्रोसेस बता रहे हो टिलेज, उसमें हम लोग सॉइल मॉइस्चर के लिए हम लोग जो स्ट्रिप टिलेज है या फिर हम लोग मिनिमम टिलेज है, जीरो टिलेज है, उनकी कंजर्वेशन टिलेज की ओर जाते हैं, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल सही है बेटा। हम लोग याद रखेंगे जो सीड कोट होता है वो किससे डिराइव्ड होता है, सीड कोट टेस्टा। क्या होता है टेस्टा? टेस्टा क्या होता है, बिल्कुल सीड जो हमारा बीज होता है उसकी आउटर कवरिंग को क्या बोलते हो, टेस्टा बोलते हो, उसी से सीड कोट डिराइव होता है। बीज बाहर वाला जो है वो क्या है, टेस्टा के नाम से जानते। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर हम लोग बात करते हो अर्थ वाल की, अर्थ का मतलब है जो हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी को हम लोग जब बांटते हो कितने भाग में, तीन भाग में। एक होता है क्रस्ट, सबसे बाहर वाला ये क्रस्ट हो गया, इसके अंदर जो होता है इसको बोलते हैं मेंटल। क्या बोलते हो, M E N T A L, ये बेटा है मेंटल। और अंदर जो है ये क्या है, ये है कोर। क्या है, कोर। कोर में भी दो, एक इनर कोर एक आउटर कोर। बाहर वाली कोर आउटर कोर, अंदर वाली इनर कोर, ठीक है ना। अच्छा इसमें सबसे ज्यादा कौन सा होता है बेटा, इसमें होता है सियाल, सिलिका और एल्युमिनियम सबसे ज्यादा क्रस्ट में होता है। सियाल के बाद में इसमें क्या होता है, सियाल के बाद सीमा यानी कि सिलिका और मैग्नीशियम, वो हमारे मेंटल में ज्यादा होता है। और कोर में क्या होता है, नीफे, निकिल और आयरन, निकिल और आयरन। तो सियाल, सीमा और नीफे, सियाल, सीमा और नीफे, याद कर लेंगे तीनों चीजों को, ठीक है ना। और हमने पूछा कि इसमें बेटा, इसमें हमने पूछा था कौन से तीन पार्ट होते हैं, एक क्रस्ट, एक मेंटल और तीसरा कौन सा है, कोर, ठीक है ना। आंसर क्या हो जाएगा, कोर, बिल्कुल सही है, गजब, बिल्कुल बिल्कुल, कोर कोर कोर, बहुत अच्छे। ये हमारा अर्थ का क्रस्ट हो गया, क्रस्ट के बाद ये जो बीच वाला पोर्शन दिख रहा है ये मेंटल, और जो सबसे अंदर है बेटा ये क्या है, ये हमारा कोर होता है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर हम लोग बात करते हो मोल्ड बोल्ड प्लाउ की, तो बताओ इसकी बेटा इफिशियंसी कितनी होती है अगर वो ट्रैक्टर माउंटेड है, अगर वो ट्रैक्टर माउंटेड है तो बताओ उसकी इफिशियंसी कितनी होगी, पॉइंट फाइव, एक, वन पॉइंट सेवन फाइव या फिर दो। जल्दी से आंसर लाओ।
हाँ गुड, बहुत अच्छे। हाँ शैलेंद्र बिल्कुल सही कह रहे हो। अभिनव कह रहे हैं सर की क्लास किस किस दिन कोई सी सब्जेक्ट की होती है बता दीजिए सर। बेटा हम लोग जो लाते हैं अभी, वो अभी हम पूरी क्लासेस को, मतलब उसमें क्रॉप फिजियोलॉजी के भी क्वेश्चन तुम्हें मिलेंगे, कुछ तुम्हें हमें हमारी क्लास में agriculture engineering भी मिलने वाले हैं जैसे ये हैं, साथ में हम लोग इसमें ही मेट्रोलॉजी के भी क्वेश्चंस को इंक्लूड करके रखते हैं। ये ओवरऑल सारे एग्जाम्स में आपको यूजफुल होने वाली है। हम इसमें एक सब्जेक्ट स्पेसिफिक नहीं लाते हैं, इसलिए ताकि आपको जब हम तैयारी कराएँ तो अगर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किसी के किसी भी एग्जाम के लेके आते हैं तो उस पेपर में आए हुए सारे क्वेश्चंस एक साथ डिस्कस करते हैं आके, अगर हमारे सब्जेक्ट उसमें आए हुए हैं, ठीक है ना। हम इस प्रकार से अपना रख रहे हैं। जब आप बताएँगे तो हम सब्जेक्ट वाइज भी लाने लगेंगे, जब आपको लगेगा कि सब्जेक्ट ही स्पेशल लेके आइए। वैसे सब्जेक्ट वाइज हम लेके आते हैं, ये रहता है शायद आ, मंगलवार को या बुधवार को सब्जेक्ट वाइज ही आती है, मंगलवार को, ठीक है ना, हम ग्यारह बजे, और रोज आती है ग्यारह बजे एक सब्जेक्ट वाइज क्लास रोज आती है। चलो ठीक है, बताओ क्या हो जाएगा। अगर हम लोग बात करते हो बेटा ट्रैक्टर माउंटेड की तो कितना हो जाएगा, दो। कितना हो जाएगा, दो। अगर हम लोग बात करते हो एनिमल ड्रान की तो कितना हो जाएगा, पूछा गया बेटा क्वेश्चन क्रबको में as it is question class का ही था, जीरो दशमलव चार, याद है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला बेटा हमारा क्वेश्चन है, बताओ डायमीटर स्प्रे ड्रॉप, ड्रॉप अगर मो जो हमारा स्प्रेयर है कैसा, from the most of the sprayer, ये किस किस बीच में वेरी करता है, एक से पचास म्यूएम या फिर पचास से सौ या फिर सौ से दो सौ या फिर डेढ़ सौ से दो सौ। जल्दी से आंसर लाओ। हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अगर हम लोग बात करते हो स्प्रेयर मोस्ट ऑफ द, हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, सभी का आंसर एकदम सही है। क्या आंसर हो जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा बेटा, आंसर हो जाएगा 100 से 200 म्यूएम। क्या हो जाएगा, 100 से 200 म्यूएम, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर हम लोग बात करते हो ग्रीन हाउस की, तो ये कौन सा इसमें से है जो कंस्ट्रक्शन बेसिस पे है, कंस्ट्रक्शन में ग्लास ग्रेजिंग, इवन स्पैन या फिर हमारा वुडन फ्रेम या फिर कूलिंग फैन टाइप। जल्दी से बताओ क्या हो जाएगा। अगर हम लोग बात करते हो कंस्ट्रक्शन बेसिस पे, तो कंस्ट्रक्शन बेसिस पे कौन सा है बताओ। कंस्ट्रक्शन बेटा हमको दिख रहा है कौन सा है, वुडन है, वुडन ये कंस्ट्रक्शन है, ट्रस फ्रेम है, वुडन है, ये सब क्या होता है कंस्ट्रक्शन बेसिस पे होते हैं। आंसर क्या हो जाएगा, वुडन फ्रेम। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर हम लोग बात करते हो गुंटूर चैन की, गुंटूर चैन की तो इसकी लंबाई कितनी होती है, एक होती गुंटूर, एक होती रेवेन्यू और एक होती इंजीनियर चैन। तीनों को बहुत बार बताए हैं, अब तो रट ही गया होगा। लाओ, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बिल्कुल सही है। गुंटूर कितनी, छाछठ, रेवेन्यू कितनी, तैंतीस, इंजीनियर्स कितनी, सौ। ये सब है किसमें, फिट में है, तीनों चीजें ये फिट में है, बिल्कुल। आंसर क्या हो जाएगा इसमें, आंसर हो जाएगा बेटा हमारा छाछठ फिट। कितना हो जाएगा, छाछठ फिट। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। ये हमारी चेन जो है क्या है, गुंटूर चेन है। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, बताओ फर्स्ट इरिगेशन कमीशन कब आया था, फर्स्ट इरिगेशन कमीशन कब आया था, अठारह सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ एक, उन्नीस सौ पांच या फिर उन्नीस सौ चार। जल्दी से बता दो बेटा, फर्स्ट इरिगेशन कमीशन, बिल्कुल आने लग गया आंसर। फर्स्ट इरिगेशन जो कमीशन था बेटा वो कब आया था? 1901। कब आया था? 1901। आंसर क्या हो जाएगा? 1901। जल्दी से आ जाओ अगले क्वेश्चन पे। अगला बेटा हमारा क्वेश्चन है, बताओ element for the biosynthesis of tryptophan. Tryptophan की बात करो तो कौन सा जरूरी है? ट्रिप्टोफैन की जरूरत है, वही ऑक्सीजन बनाने का भी प्रिकर्सर होता है, दोनों बात एक ही है, ऑक्सीजन बनाने का भी प्रिकर्सर होता है। जल्दी से आंसर लो। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। क्या हो जाएगा आंसर? हो जाएगा जिंक। क्या हो जाएगा? जिंक, बिल्कुल सही है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला बेटा हमारा क्वेश्चन क्या है? अगला है माइकोराइजा जो होता है वो किसकी अवेलेबिलिटी को इंक्रीज कर देता है? माइकोराइजा किसकी अवेलेबिलिटी को? कैल्शियम, फास्फोरस, नाइट्रोजन या फिर पोटेशियम। जल्दी से आंसर लो। हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, गजब गजब गजब, बिल्कुल सही है। माइकोराइजा जो होता है बेटा वो फास्फोरस की अवेलेबिलिटी को क्या कर देता है? इंक्रीज कर देता है। किसकी अवेलेबिलिटी को? फास्फोरस की अवेलेबिलिटी को इंक्रीज कर देता है। बताओ बेटा ये क्वेश्चन कि जो हमारा कौन सा है जो वेटलैंड में ग्रो कराया जा सकता है? वेटलैंड मतलब गीली मिट्टी में पानी जहां अवेलेबिलिटी सबसे अच्छी है वहां पर हम लोग क्या करें, इसको ग्रो करा लें। तो नीम है, बोटल ब्रश है, पॉपुलर है या कि यूकेलिप्टस, यूकेलिप्टस है। तो याद रखेंगे यूकेलिप्टस को हम लोग वेटलैंड में ग्रो करा सकते हैं। किसमें करा सकते हैं? यूकेलिप्टस को। जल्दी से आ जाओ बेटा, फास्ट ट्रैक रिवीजन है, फटाफट से आंसर देते जाएंगे, एक मिनट भी, एक मिनट भी लेट नहीं करना है, जल्दी जल्दी से आंसर चाहिए। बताओ विच विच वन इज हो गया, बताओ। सबसे पहला India's first pollinator, India's first pollinator park जो है वो कहां पर स्टैब्लिश किया गया है? India's first pollinator park has been establish, कहां पर स्टैब्लिश किया गया है? नैनीताल उत्तराखंड में, बेंगलुरु कर्नाटक में, या फिर हमारा कोयम्बटूर तमिलनाडु में, या फिर जयपुर राजस्थान में। जल्दी से आंसर चाहिए, बताओ बेटा। अगर हम लोग बात करते हो फर्स्ट पॉलिनेटर पार्क की तो सबसे पहला कहां पर आया बेटा? बिल्कुल सही जवाब है, सबसे ए आंसर यानी नैनीताल उत्तराखंड में आया है, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। बताओ अगर हम लोग बात करते हो किसकी, अगर हम लोग बात करते हो वॉकिंग टाइप ट्रैक्टर की, किसकी? वॉकिंग टाइप ट्रैक्टर, तो इसमें से किसको वॉकिंग टाइप ट्रैक्टर बोलते हैं? वॉकिंग टाइप बताओ, और उसका जो एचपी है इंजन का वो कितना होना चाहिए? बिल्कुल आंसर क्या हो जाएगा? वॉकिंग टाइप ट्रैक्टर हम लोग बोलते भी हैं किसको? पावर टिलर को। हैंड ट्रैक्टर या फिर जो है वॉकिंग टाइप ट्रैक्टर के नाम से जाना जाता है पावर टिलर, जो उन्नीस में भारत में इंट्रोड्यूस किया जाता है। 1920 में इसकी अवधारणा आती है, उन्नीस सौ सैंतालीस में इसको जापान सबसे पहले बना देता है। सबसे ज्यादा और उपयोग होने वाला बनाने वाला देश कौन सा था? जापान ही था, याद रहेगा। चलो पावर टिलर 8 से 12 एचपी के मेनली होते हैं। कितने होते हैं? 8 से 12 एचपी। आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला हमारा है फील्ड कैपेसिटी कितनी होगी इंडिजिनस प्लाउ की। क्वेश्चन एज इट इज आया था, इंडिजिनस प्लाउ का क्वेश्चन आया था, याद है ना? हाँ, किसमें आया था? क्रबको एग्जाम में। बताओ बेटा कितनी होती है? Point five, point zero five, point four या फिर नन ऑफ these. तो हमको पता है इंडिजिनस है यानी कि जो देसी हल है उसकी बात कर रहे हैं, कितनी हो जाएगी? पॉइंट फोर। कितना हो जाएगा? पॉइंट फोर, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। बताओ माइक्रो जो हमारे मैक्रो न्यूट्रिएंट है बेटा, मैक्रो न्यूट्रिएंट, मैक्रो बताओ। Associated with the pest disease resistant, pest disease resistance के लिए, हाँ बहुत अच्छे बहुत अच्छे, हाँ पेस्ट डिजीज रेजिस्टेंट के लिए कौन सा हो जाएगा? कैल्शियम, फास्फोरस, पोटेशियम या फिर जिंक। बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जल्दी हो रहा है ना, फटाफट रिवीजन ले रहे हो, हाँ जल्दी हो रहा है, मालूम है, जल्दी जल्दी से रिवाइज करना है ना। बताओ कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल अगर हम लोग रेजिस्टेंस की बात करते हो तो हमारा क्या हो जाता है? पोटेशियम। क्या हो जाता है? पोटेशियम, ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला बेटा हमारा क्वेश्चन है, वाटर पोटेंशियल प्योर वाटर का कितना होता है? वाटर पोटेंशियल प्योर वाटर का कितना होता है? तो हमको मालूम है प्योर वाटर का जो होता है वो कितना होता है? जीरो। और ये जो होता है ये मैक्सिमम होता है। ये कितना होता है? मैक्सिमम होता है। अगर कोई चीज तुमने ऐड की इसमें, पानी में कोई चीज ऐड की प्योर में, तो उसका वाटर पोटेंशियल घटेगा, यानी माइनस वैल्यू चलेगी, निगेटिव में होएगा, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला हमारा क्वेश्चन है बेटा अ लैंड यूनिट। ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से कराया था। एक लैंड यूनिट है जो यूनिफॉर्म इन क्लाइमेट, क्लाइमेट उसका यूनिफॉर्म है, फिजियोग्राफी उसकी यूनिफॉर्म है, सॉइल पैटर्न और length of the growing period है वो भी एकदम बढ़िया एक जैसा सब दिख रहा है, यानी वो एग्रो क्लाइमेटिक है, एग्रो इकोलॉजिकल है, एग्रो लॉजिकल है या फिर एग्रो forestry जोन है। बताओ, अब गलती मत करना, पहले दिन तो गलती कर लिए थे, माफ थी तुम्हारी। हम्म, कह रहे हैं सी है सी, हाँ क्या आंसर हो जाएगा? जब हम लोग बात करते हो जो सब चीज में बराबर है वो हमारा एग्रो इकोलॉजिकल जोन। क्या हो जाएगा? एग्रो इकोलॉजिकल जोन, जहां पर ग्रोइंग पीरियड भी बराबर होता है। चलो बताओ, अगर हम लोग बात करते हो स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज की, तो स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज were advise to divide into each state into sub zones. Sub zones में बांटने की बात जो की गई, ये सबसे पहले किसने, ने, ने, जो हमारा N A R P national agriculture research project है, एन ए आर पी, उसके द्वारा, I am D के द्वारा, या फिर हमारा बेटा क्या है मेट्रोलॉजिकल जो कमीशन है इसके द्वारा, या फिर प्लानिंग कमीशन के द्वारा। जल्दी से बताओ, आंसर चाहिए जल्दी जल्दी से। हम्म, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, गजब गजब, बिल्कुल उपेंद्र पाल प्रयागराज सी। नहीं बेटा, आंसर क्या होगा? आंसर होगा ए, यानी नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च प्रोजेक्ट जिसको एनएआरपी बोलते हो, आईसीआर, उसने जो है सब जोन्स में डिवाइड करने की बात की है। जल्दी से बताओ, जो हमारी ड्राईलैंड फार्मिंग है इक्यासी परसेंट एरिया पे होती है, कौन जगह के ड्राईलैंड फार्मिंग होगी? पंजाब में, साउदर्न प्लेटू पे, वेस्टर्न प्लेटू पे या सेंट्रल प्लेटू पे? जल्दी से आंसर बताओ। प्लेट्यू मतलब होता है पठार, क्या होता है? पठार, है ना। जल्दी से बताओ बेटा, कहां पर ड्राईलैंड फार्मिंग सबसे ज्यादा अडॉप्ट की गई है? जल्दी से बताओ आंसर क्या होगा। हम्म, बिल्कुल सही है। नहीं शैलेंद्र, आईसीआर नहीं होगा, एनएआरपी। तुमने पढ़ा भी होगा, एनएआरपी के हिसाब से जो सब जोन्स हैं वो बांट दिए गए थे, ये जो कितने थे 127 थे, याद है?
हाँ बताओ बेटा क्या हो जाएगा आंसर? आंसर बिल्कुल सही है, सभी का आंसर सही आने लगा। साउदर्न प्लेटू जो है, यानी कि जो अपना दक्षिणी भाग है, दक्षिणी पठार, दक्षिणी पठार पे हमारा जो है इक्यासी परसेंट हिस्से पर कैसी फार्मिंग की जाती है, ड्राई लैंड फार्मिंग की जाती है, बरानी खेती की जाती है, याद रहेगा। बताओ बेटा एक तिहाई जो लैंड है कहाँ की ऐसी बात कर रहे हैं हम लोग जहाँ की एक तिहाई लैंड पर हम लोग कल्टीवेशन कर ही नहीं पाते, एक तिहाई लैंड हमारी बेकार हो जाती है, ईस्टर्न प्लेटू, वेस्टर्न प्लेटू या फिर सेंट्रल प्लेटू या फिर साउदर्न प्लेटू। हाँ बताओ बेटा। बिल्कुल सही, विशु कह रहे हैं सर क्या है ये सब, एमएसपी में कंफ्यूजन होता है तो बेटा एमएसपी एक बार रटवा, मैप में, मैप में कंफ्यूजन होता है, मैप में कंफ्यूजन, मैप एक बार एक, एक, एक दिन ले आएंगे ज्योग्राफी की क्लास अपनी, रटवा देंगे एक दिन मैप ही तुम्हें। चलो आंसर सही आने लग गया। अगर हम लोग बात करते हो कहाँ का बेटा ऐसा जहाँ की एक तिहाई लैंड जो है हमारी कल्टीवेशन के लिए अवेलेबल नहीं है, वो हमारा सेंट्रल प्लेटू, यानी कि जो मध्य भाग है जहाँ दक्कन का पठार आता है उस साइड की लैंड हमारी क्या है बेटा, वहां पे हम लोग ज्यादा अच्छा कल्टीवेशन नहीं कर पाते हैं। टीक का साइंटिफिक नेम क्या है, जल्दी से बता दो, टीक का साइंटिफिक नेम क्या है? हाँ सीजीआरओ का बेटा आइडिया ये है कि सीजीआरओ वाले ही फॉर्म भर पाएंगे, छत्तीसगढ़ के ही लोग भर पाएंगे, हम लोग नहीं, मतलब जो यूपी और एमपी के बच्चे वो सब नहीं भर पाएंगे। दूसरा जो है उनकी वैकेंसी, वैकेंसी आ गई छत्तीसगढ़ की, शायद चेक करना आई है, हम्म नोटिफिकेशन आ गया, मतलब अब वैकेंसी भी आ ही जाएगी। बिल्कुल बिल्कुल आंसर सभी का आने लग गया है D D D D D. Tectona grandis बिल्कुल सही है, इसको हम लोग क्या बोलते हो, टीक के नाम से जो बोलते हो। अगर एक क्वेश्चन बहुत अच्छा दिखा हमको कि रीस्टॉकिंग ऑफ द फील्ड और अदरवाइज क्लियर्ड वुडलैंड, मतलब रीस्टॉक की हो, दोबारा से आपने लकड़ी लगाई है, वहां पे आपने पेड़ लगाए हैं, पहले वहां पर पेड़ थे लेकिन आपने पहले काट दिए, काटने के बाद में आप रीस्टॉक कर रहे हो, तो इसको क्या बोलोगे? बिल्कुल आंसर क्या हो जाएगा, रीस्टॉकिंग कर रहे हो मतलब आप क्या कर रहे हो, रिफॉरेस्टेशन कर रहे हो। क्या कर रहे हो, रिफॉरेस्टेशन कर रहे हो, बिल्कुल सही है। Kinetic energy of rain drop, rain drop जो होता है बेटा उसकी काइनेटिक एनर्जी किस पे डिपेंड करती है, ड्रॉप साइज पे या फिर रेनफॉल की इंटेंसिटी पे या फिर दोनों पे या फिर रीजनरेशन, जल्दी बता दो, या फिर हमारा जो नन ऑफ this, बताओ बेटा क्या आंसर होगा। हम्म बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बिल्कुल सही कह रहे हो। जब हम लोग बात करते हो काइनेटिक एनर्जी की रेन ड्रॉप की, तो बेटा ये मेनली जो डिपेंड करती है वो हमारी ड्रॉप के साइज पे डिपेंड करती है। किस पे करती है? ड्रॉप के साइज पर डिपेंड करती है। नेशनल बोटेनिकल जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो कहां पर है? एनबीआरआई। क्या है? एनबीआरआई। तुमसे अगर नेशनल पूछा जाए तब आप क्या लगाओगे? लखनऊ। क्या लगाओगे? लखनऊ। अगर आपसे पूछा जाए इंडियन, तो इंडियन बोटेनिकल गार्डन अगर पूछा जाए रिसर्च इंस्टीट्यूट, तो वो कहां पर है? वो हमारा बेटा कोलकाता में। कहां पर है? कोलकाता में, ठीक है ना, याद रहेगा। आईएमडी पुणे में, याद रहेगा। चलो आ जाओ अगले क्वेश्चन पे। बताओ कौन सा अभी अभी टाइगर रिजर्व ऐसा है 2021 में जिसने न्यूए newest group earth heroes award प्राप्त किया है? इसमें से कौन सा है जिसने newest group earth heroes award? Bandipur tiger reserve, Periyar या फिर सतपुड़ा या फिर पन्ना? जल्दी से बताओ। हाँ बताओ बेटा, किसने अभी प्राप्त किया है? तो इसे याद रखना, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है उसने मिला है, किसको मिला है? सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को, ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर हम लोग बात करते हैं इनकमिंग सोलर रेडिएशन की, तो कितने परसेंट इनकमिंग सोलर रेडिएशन का सॉइल एब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक है। बाकी जो वापसी कर देती है उसको क्या बोलते हैं? उसको हम लोग एल्बिडो बोलते हैं, तो पता ही है। चलो बताओ, पांच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह या फिर बीस, जल्दी से आंसर दे दो। बिल्कुल, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। हाँ याद रखेंगे सतपुड़ा, आंसर आए, क्वेश्चन आएगा जरूर, ये कहीं ना कहीं दिख सकता है। आईएमडी पुणे बेटा, आकाश आईएमडी पुणे ही लगाते हैं, ठीक है ना। चलो बिल्कुल दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट बिल्कुल सही है। दस percent is the right answer, absorb कर लेते हैं। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। जब हम लोग बात करते हो पावर जनरेट होने की, तो पावर जनरेट होके जो पिस्टन पे रिसीव होती है, पावर जनरेट होके जो पिस्टन पर ही रिसीव होती है, उस पावर को हम लोग क्या बोलते हो? Brake power, belt power, indicated power या फिर ड्राबैक पावर। तो याद रखना, जो सबसे पहले बेल्ट पे मिल जाती, जो हमारी बेल्ट पे मिलती है वो बेल्ट पावर होती है, जो हमारी ब्रेक पे मिलती है ब्रेक पावर होती है, और जो सबसे पहले पिस्टन पे ही मिल जाती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग इंडिकेटेड पावर बोलते हो। क्या बोलते हो? इंडिकेटेड। और ब्रेक पावर का मतलब होता है बीएचपी, ब्रेक हॉर्स पावर। ये हमारा जो होता है बेटा क्रैंक सॉफ्ट पे मिलती है, क्रैंक सॉफ्ट पे मिलती है, उसे हम लोग क्या बोलोगे? ब्रेक हॉर्स पावर, ठीक है ना, याद रखोगे। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला हमारा क्वेश्चन है, कौन सा इसमें फिजिकल प्रोसेस है जो मेनली इन्वॉल्व होता है रिलीज मॉलिक्यूलर, जब आपका मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन जो है रिलीज होता है लीफ से, तो कौन सा? डिफ्यूजन है, ट्रांसपिरेशन, ऑस्मोसिस या फिर कैपिलैरिटी? जल्दी से आंसर दे दो। हम्म, बिल्कुल सही है। जब हम लोग बात करते हो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन के रिलीज होने की, तो रिलीज होने पर मेनली कौन सा प्रोसेस होता है? डिफ्यूजन। कौन सा होता है? डिफ्यूजन। क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेयर पे ऑक्सीजन कम और जो पत्ती है वहां पर ऑक्सीजन ज्यादा, और जहां ज्यादा वहां से कम की ओर जाएगा तो डिफ्यूजन। क्या हो जाएगा? डिफ्यूजन। हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन यानी डिफ्यूजन, और लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन यानी ऑस्मोसिस। याद है ना? चलो अगले पे आ जाओ। अगला बेटा हमारा है कि बताओ ट्रांसलोकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट। जब कार्बोहाइड्रेट का ट्रांसलोकेशन होता है, इधर से उधर जाता है, तो किस फॉर्मेट में जाता है? ग्लूकोज, माल्टोज, स्टार्च या फिर सुक्रोज। तो हमने पहले ही बताया था, बनता किस फॉर्म में? बनता बेटा ग्लूकोज के फॉर्म में, और चलता है यानी ट्रांसलोकेट किस फॉर्म में होता है? सुक्रोज के फॉर्म में होता है। और अगर हम लोग पूछे स्टार्च के फॉर्म में, तो स्टार्च के फॉर्म में क्या होता है? स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होता है। क्या होता है? स्टोर। तीनों बड़ा अजीब कहानी है ना। चल बनता है ग्लूकोज के फॉर्म में, चलता है सुक्रोज के फॉर्म में, स्टोर तो होता है किसके फॉर्म में? स्टार्च के फॉर्मेट में। याद रहेगा? हाँ बिल्कुल सही है, सभी का आंसर सही है बेटा। D is the right answer. D क्या हो जाएगा? डी राइट आंसर हो जाएगा, इसको याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर कह रहे हैं हम स्वेल, सेल जो है हमारी स्वेल कर गई है, सेल क्या कर गई है? पानी में डाले थे और वो स्वेल कर गई है, यानी कि हम कह सकते हैं ये सोल्यूशन कैसा होगा? डेफिनेटली ये हमारा हाइपोटोनिक होगा। कैसा होगा? हाइपो, क्योंकि पानी क्या हुआ है, अंदर आया है, और पानी जब तक हाइपो होगा नहीं तब तक पानी अंदर नहीं आएगा। अगर पूछे सेल श्रिंक कर गई है या प्लाज्मोलाइज कर गई, यानी कौन सा सोल्यूशन था, यानी ये हाइपरटोनिक था। कैसा था? हाइपरटोनिक। तो हाइपर है कि हाइपो है? क्योंकि स्वेल कर गई है तो हमारा कैसा सोल्यूशन होगा? हाइपोटोनिक होगा। कैसा होगा? हाइपोटोनिक होगा। आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बताओ, मिनिमम मिनिमम ट्रांसपिरेशन हो रहा है, मिनिमम ट्रांसपिरेशन तीन तरीके के प्लांट होते हैं, एक होते हैं सी थ्री, एक होते हैं सी फोर, एक होते हैं क्या कैम। सबसे ज्यादा ट्रांसपिरेशन किसमें होता है? बिल्कुल बिल्कुल सबका सही है। अगर हम लोग बात करते हो बेटा ट्रांसपिरेशन सबसे कम किसमें होता है, तो सबसे कम होता है हमारा किसमें? कैम प्लांट में। और सबसे ज्यादा ट्रांसपिरेशन किसमें होता है बेटा? वो होता है सी थ्री प्लांट में। और सी फोर में मिनी मतलब बीच का एवरेज होता है। अच्छा, और ये हमारा कह रहा है मिनिमम ट्रांसपिरेशन, तो पेड़ कैसा होगा बेटा? वो वो हमारा कैम होगा। और कैम में हमारा एग्जाम्पल सिर्फ एक लिखा है, कौन सा है? हमारा कैक्टस। कौन सा है? कैक्टस। बिल्कुल सही है आंसर, बिल्कुल सभी का सही है। Cactus will be the right answer. चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला हमारा बेटा क्वेश्चन है, which of the following the father of agriculture engineering. Agriculture engineering के फादर कौन है? तो याद रखेंगे मेशन वॉक जो है ये हमारे कौन है? Agriculture engineering के फादर है। Agriculture engineering के ये हमारे फादर हैं, याद रहेगा। बताओ किसे कहते हो सीफेट का लोकेशन? लोकेशन क्या है? झांसी है, लुधियाना है, कानपुर है या फिर जबलपुर है? तो हमको पता है सीफेट, जिसको हम लोग बोलते हो central institute of post harvest engineering. क्या बोलते हो? Central institute of post harvest engineering. कहां पर है बेटा? ये हमारा लुधियाना में। कहां पर है? लुधियाना में, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। बताओ बेटा, thermal efficiency with increase in bore stroke. Bore stroke ratio तुमने बढ़ा दिया है, बोर स्ट्रोक रेशियो बढ़ा दिया, यानी थर्मल एफिशिएंसी को क्या कर दिया है? इंक्रीज कर दिया है। क्या कर दिया है? इंक्रीज कर दिया है, याद रहेगा। बहुत अच्छे, हाँ बिल्कुल याद रखेंगे बेटा, बिल्कुल इंक्रीज कर दिया थर्मल एफिशिएंसी को आपने क्या कर दिया? इंक्रीज कर दिया है। बताओ इंजेक्शन प्रेशर की बात करते हो, अगर इंजेक्शन प्रेशर किसमें? सीआई इंजन में। सीआई इंजन जो हमारा इंटरनल कंबशन इंजन है उसमें ट्रैक्टर के कितना होता है, कितना होता है? तो इसका हमने रेंज कहा था आपसे रट लेना क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये कितना होता है? 120 से 200। कितना होता है? 120 से 200, ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला हमारा बेटा जो क्वेश्चन है वो ये है कि ग्लूकोज जो होता है वो कैसा होता है? ग्लूकोज जो होता है वो कैसा होता है? तो ग्लूकोज बेटा हमारा कैसा होता है? पॉलीसेकेराइड। कैसा होता है? पॉलीसेकेराइड। और मोनोसेकेराइड का मतलब होता है जो हमारा ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, गैलेक्टोज है, ये सब किसमें आता है? ये सब हमारा आता है बेटा मोनोसेकेराइड में। डाइसेकेराइड में हमारा सुक्रोज हो गया, लैक्टोज हो गया, ये सब किसमें आता है? ये सब हमारा आता है बेटा डाइसेकेराइड में। पॉलीसेकेराइड में स्टार्च है, सेलुलोज है, ये सब आते हैं पॉलीसेकेराइड में, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। जब हम लोग बात करते हो इंजन के सिलेंडर की, तो सिलेंडर की जब साइज को फर्निश किया जाता है, फर्निश का मतलब हो गया ये सिलेंडर है, सिलेंडर के साइज को क्या करना है? फर्निश करना है, बढ़ाना है, घटाना है, इसको हम लोग क्या बोलते हो? स्कवेंजिंग, रिबोरिंग, या फिर हम लोग होनिंग, या फिर स्कफिंग। तो बिल्कुल आंसर आने लग गया, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, हाँ बहुत अच्छे, बिल्कुल सही है, गैलेक्टोज ग्लूकोज फ्रक्टोज मोनो, बिल्कुल सही आंसर याद हो, ऐसा ही है। होनिंग होनिंग होनिंग, बिल्कुल आंसर सही है। होनिंग कहते हैं उसे, क्या कहते हैं? होनिंग के नाम से जानते हैं। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर हम लोग डीजल इंजन की बात करते हो तो इसमें हीट कैसे ऐड की जाती है, कांस्टेंट प्रेशर पे या कांस्टेंट वॉल्यूम से? तो याद रखेंगे जब हम लोग डीजल इंजन की बात करेंगे तो कांस्टेंट प्रेशर है, लेकिन जब हम लोग पेट्रोल इंजन की बात करते हैं तो क्या होता है? कांस्टेंट वॉल्यूम। इसको एज इट इज याद कर लेना, तुमसे पूछा जाएगा। इसको थ्योरी में तो बहुत अच्छे से समझाते हैं, लेकिन यहाँ पर कम से कम रट ही लोगे तो भी काम तुम्हारा चल जाएगा। बताओ कौन सी कौन सी इंटरनेशनल फाइनेंसिंग जो हमारी क्या है एजेंसी है जो सपोर्ट करती है एनएटीपी को, नेशनल एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी मिशन जो है उसको सपोर्ट करती है। बताओ कौन सी है इंडिया में? FAO, Asian development bank, या फिर हमारा कौन सा यूएनडीपी, या फिर हमारा क्या हो जाएगा वर्ल्ड बैंक। जल्दी से आंसर दे दो। बिल्कुल सही है बेटा, हमारा क्या हो जाएगा वर्ल्ड बैंक। क्या है? World Bank will will be the right answer. World Bank है जो एनएटीपी को क्या करता है, फंडिंग करता है, याद रहेगा। ग्राफ्टिंग जब हम लोग करते हो, ग्राफ्टिंग किसमें करते हो? स्टॉक और साइन में करते हो। तो बताओ बेटा स्टॉक और साइन में ग्राफ्टिंग जो प्लेस करती है किस प्लेस पर होती है, फ्लोएम, जाइलम या फिर कैम्बियम? जल्दी से आंसर दे दो। हम्म, बिल्कुल सही है, बिल्कुल। स्टॉकिंग कहां पर की जाती है? हमेशा याद रखना कैम्बियम में की जाती है। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। तो तिलापिया मिंजोपिका है, तिलापिया तिलापिया मोजाम्बिका, इसको जो है बेटा इसको क्या मानते हैं हम लोग? एक्सोटिक तो मानते हैं बिल्कुल से, चाइनीज या फिर इटालियन। तो हम लोग इसको क्या मानते हैं? चाइनीज मानते हैं, जो हमारे एक्सोटिक भी है और चाइनीज फिश के नाम से जानते हैं तिलापिया मिंजोपिया को। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। Which is the direct way of measuring soil moisture tension. Soil moisture tension को किससे डायरेक्ट वे से मापते हैं? डायरेक्ट वे से मापने का एक तरीका है जिसको बोलते हैं क्या? टेंसियोमीटर। क्या बोलते हो? टेंसियोमीटर। इसको हम लोग खेत में जाके डायरेक्ट लगा देते हैं। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। बताओ एक बुलक है जो आठ घंटे में कितना जो है पावर जनरेट कर देगा? आठ घंटे में एक बुलक है तो सीधी बात है पेयर ऑफ होता तो एक एचपी लगा देते, और हमारा क्या है बेटा एक बुलक है तो पॉइंट फाइव एचपी जो है पावर जनरेट करेगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला है किसने इन्वेंट किया था हॉर्स होए? हॉर्स होए एक किताब भी है हॉर्स होए हस्बेंड्री, किसने लिखी थी? जेथ्रो तुल ने लिखी थी, बिल्कुल सही है। और उन्हीं के द्वारा ये क्या है इंप्लीमेंट भी निकाला गया हॉर्स होए, क्या है? जेथ्रो टुल, याद रहेगा जे, जेथ्रो जेथ्रो टुल। अब एक क्वेश्चन है ibps afo का आया हुआ, उस दिन हमने बहुत अच्छे से कराया था। एक हमारा जो है क्या एक फीमेल है पहली बात, और वो female unable to reproduce, reproduce नहीं कर सकती, मतलब कि बच्चे भी नहीं दे सकती, तो यानी किसकी बात कर रहा है, क्वीन की या फिर वर्कर की? सीधी बात है यही दो हैं जो फीमेल है, क्योंकि ड्रोन तो मेल है। अच्छा बताओ क्या हो जाएगा? बिल्कुल आंसर हो जाएगा हमारा वर्कर we. क्या हो जाएगा? वर्कर we की बात कर रहा है। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। हम्म जल्दी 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 मारते रहो। बिल्कुल सही बेटा, बिल्कुल सही है। बताओ क्या हो जाएगा? एक प्लांट ग्रोथ मैकेनिज्म है कौन सी जो लाइट की तरफ प्लांट क्या कर जाता है, मूव कर जाता है। जैसे ये लाइट देखी तो प्लांट ऑटोमेटिक अपने आप को क्या किया, मूव कर गया, उसको हम लोग क्या बोलते हो, फोटो पीरियोडिज्म या फिर फोटोट्रोपिज्म। जल्दी से आंसर दे दो।
बहुत अच्छे हैं, बिल्कुल सही है। उसको हम लोग क्या बोलोगे? फोटोट्रोपिज्म। फोटोट्रोपिज्म का मतलब फोटोन की तरफ मूव कर जाना, टर्न कर जाना, फोटोट्रोपिज्म कहलाता है। अगर कहीं पर ऐसी जगह है जहां पर फॉरेस्ट पहले थे, ठीक है, गांव के बाहर आप फॉरेस्ट एरिया को धीरे धीरे करके इंक्रीज कर रहे हो, पहले there there it was not forest, पहले फॉरेस्ट नहीं थे वहां पर पहले, ठीक है, लेकिन आपने क्या किया, उसे धीरे धीरे इंक्रीज कर दिया एरिया को, ठीक है, तो उसको क्या बोलोगे? फार्म forestry एक्सटेंशन या फिर रिक्रिएशनल या फिर मिक्स या फिर एग्रो forestry. बेटा याद रखेंगे पहले नहीं थे, फिर तुम धीरे धीरे करके इंक्रीज कर रहे हो, यानी कि अब तुम क्या कर रहे हो, एक्सटेंशन कर रहे हो। Extension forestry will be the right answer. क्या हो जाएगा? एक्सटेंशन forestry, याद रहेगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। पहले बताओ ऐसी कौन सी फिश है जिसके पास में लंग्स है, लंग्स है एज अ लेब्रिंथ, यानी कि वो हमारी कैसी है, यानी कि वो हमारी एयर ब्रीदिंग फिश है। सीधे याद रखेंगे कौन सी है, गौरामी। कौन सी है? गौरामी, याद रहेगी। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। वन महोत्सव को कब मनाया जाता है? तो वन महोत्सव को याद रखेंगे जुलाई के पहले सप्ताह में। क्या मनाया जाता है? वन महोत्सव मनाया जाता है, ये याद रखेंगे। साथ में ये भी याद रखेंगे वन दिवस जो है हमारा कब है, 21 जो जून है, 21 जो है कौन सी मार्च, तब मनाया जाता है। अगर हम लोग बात करते हैं मेगा बायोडाइवर्सिटी कंट्री की भारत, तो उसमें से याद रखें भारत एक है, और पूरे विश्व में मेगा बायोडाइवर्सिटी कंट्री कितनी है, 12 है, 12 है, याद रहेगी। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। एवरेज कमांड एरिया अगर पूछा जाए पावर टिलर का, तो पावर टिलर का जो एवरेज कमांड एरिया है कितना हो जाता है, 5 हेक्टेयर। कितना हो जाता है, 5 हेक्टेयर। इसको एज इट इज याद कर लेंगे। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला हमारा है कौन सी पहली कंट्री है जिसने पावर टिलर को यूज किया था? पावर टिलर को यूज किया था हमारी कौन सी कंट्री है, जापान है। कौन सी है, जापान, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर हम लोग बात करते हैं advance method of extreme form of minimum tillage, minimum tillage तो है लेकिन उसका एक्सट्रीम फॉर्म की बात कर रहे थे, यानी अब हम लोग जीरो टिलेज की बात कर रहे हैं। ibps afo का आया हुआ क्वेश्चन है, याद रखेंगे किसकी बात कर रहे हैं, जीरो टिलेज की, ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। ट्री जो हमारी सिल्क कॉटन को प्रोड्यूस करती है कौन सी है, कैलाट्रोपिस गिंगेटिया है, या फिर हमारा क्या कैलाट्रोपिस है, या फिर हमारा क्या हो जाए बॉम्बैक्स सीविया या फिर सीविया पेंट्रोडा। तो याद रखेंगे कौन सा हमारा जो हमारी सिल्क कॉटन को निकालती है उसको क्या बोलते हैं, सीवा पेंट्रोडा, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। प्राइमरी और सेकेंडरी टिलेज दोनों करेगा, प्राइमरी टिलेज भी करेगा और सेकेंडरी टिलेज भी करेगा, वो कौन सा हमारा इक्विपमेंट होगा, इंप्लीमेंट होगा, डिस्क हैरो, डिस्क प्लाउ या फिर रोटावेटर, कोल्ड क्रशर या फिर लैंड लेवलर। तो याद रखेंगे रोटावेटर को हम लोग रखते हैं प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों में। किसमें रखते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों में रखते हैं। गोंड फॉरेस्ट कम्युनिटी बेटा कहां से बिलोंग करती है, छत्तीसगढ़ से। किससे बिलोंग करती है, छत्तीसगढ़ से, याद रहेगा। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला हमारा क्वेश्चन है, अगर हम लोग बात करते हैं रूट प्रेशर, तो रूट प्रेशर को किससे मापते हैं, रूट प्रेशर को हम लोग मैनोमीटर से मापते हैं। किससे मापते हैं, मैनोमीटर से मापते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं फ्रॉक की, तो फ्रॉक किसका पार्ट है, जल्दी से आंसर लो, जल्दी से आंसर करो।
हम्म बिल्कुल सही है। फ्रॉग किसका पार्ट है? तो फ्रॉग हमारा बेटा जो है एमबी प्लाउ का पार्ट है, बिल्कुल सही है। किसका पार्ट है? एमबी प्लाउ का पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पे आ जाओ, बताओ बेटा कौन सा है जो वाटर टेबल को मापेगा, डेप्थ को मापेगा, वाटर टेबल की डेप्थ को मापेगा। हम्म, बहुत अच्छे से हमने समझाया भी था। क्या आंसर हो जाएगा? पिज्जोमीटर। क्या हो जाएगा? पिज्जोमीटर, याद रखेंगे। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो फास्फोरस को एब्जॉर्ब करेगा? फास्फोरस को एब्जॉर्ब करने के लिए कौन सा हो जाएगा? वैम। कौन सा? VAM, V A M, vascular avascular mycorrhiza, याद है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, लीफ एरिया इंडेक्स किसने दिया था? वेटसन ने या फिर ब्लैकमैन ने, बिलकॉक्स ने या फिर डेविड ने? आंसर दो जल्दी जल्दी से। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, जल्दी जल्दी से दो। लीफ एरिया इंडेक्स की बात करते हैं तो बेटा किसने दिया था? वेटसन ने। किसने दिया था? वेटसन ने दिया था, एज इट इज याद कर लो। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगर हम लोग बात करते हैं पावर, पावर जो विंड के प्रोपोर्शनल में कितनी होती है, ठीक है ना, विंड की स्पीड की जो है प्रोपोर्शनल में कितनी पावर होती है, तो याद रखेंगे तीन पावर हम लोग जो विंड वेलोसिटी पे लगाते हैं, third power of its velocity पे, तो हमारी वो किसके बराबर होती है? पावर के बराबर होती है जो हमको मिलती है। याद रखेंगे third power of its velocity, power of wind is third power of its velocity. Heart of engine किसे कहते हैं? किसे कहते हैं इंजन का दिल? किसे कहते हैं इंजन का दिल? बताओ बेटा। हम्म, इंजन का दिल होता है हमारा कौन? गवर्नर। कौन होता है? गवर्नर, याद रखेंगे। ब्रेकडाउन ऑफ कॉम्प्लेक्स सबस्ट्रेट, जब हम कॉम्प्लेक्स को तोड़ के छोटे छोटे सिंपल फॉर्म में लगाते हैं, बना लेते हैं, वो भी इन किनके अब्सेंस की, एयर की अब्सेंस में, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? आइसोलेशन, कार्बोनाइजेशन या फिर ब्रेकेज या फिर नन ऑफ these. हम्म, तो आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल बेटा आंसर क्या हो जाएगा? कार्बोनाइजेशन। क्या हो जाएगा? कार्बोनाइजेशन, बिल्कुल सही है। विंड स्पीड अगर हम लोग विंड पंप को चलाना है तो याद रखेंगे कितनी चाहिए हमको, लगभग जो है बेटा 8 से 10 किलोमीटर प्रति घंटा जरूरत होती है, याद रखेंगे। ये सारे क्वेश्चन थे जो तुम्हें हमने बहुत अच्छे से रिवाइज करा दिए। एक हफ्ते का कंटेंट तुम्हें बहुत जल्दी ही मिल गया, मतलब कि हम एक चीजों को रिवाइज करके ये अपने आप को प्रूव करते हैं जो हमने अभी तक पढ़ा था वो हमको सारा का सारा क्या है बहुत अच्छे से आ रहा है। जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं एमपीआरओ के बैच में, वो एमपीआरओ का बैच अभी परचेस कर सकते हैं क्योंकि अभी नया बैच हमारा 23 तारीख से शुरू हुआ है। जो बच्चे अपनी तैयारी को बढ़िया करना चाहते हैं वो 80% ऑफ के साथ में कोड यूज कर सकते हैं वाई सेवन एट थ्री ए, और 1250 के कोड में 1250 रुपए में ये जो है बैच को इन बैच में इनरोल कर सकते हैं। अगर आपको अभी भी इस सेल की मजा चाहिए तो देख लेना एक बार, अगर 80% ऑफ चल रहा है तो अभी हम आपको देख के बता दे रहे हैं। और ibps afo में, एसओ जो है हमारा, जो हमारा बैच है नया, वो 9 जून से स्टार्ट हो रहा है। बच्चे अगर आपको इसमें इनरोल करना है तो अब भी कर लो, क्योंकि 9 तारीख से नया बैच आ रहा है। इस नए बैच में आपको सारी की सारी चीजें मिलने वाली हैं, चाहे आपका आईबीपीएस प्री, प्री हो, प्री में आपको उदिशा मैम, शांतनु सर और सौरभ सर हैं, वो तीनों लोग आपको क्या कराने वाले हैं, आपको बेटा जो प्री है उसकी तैयारी को बेहतर कराने वाले हैं, बैंकिंग की इंडिया की बेस्ट फैकल्टी। वहीं जब हम लोग मेंस की बात करते हो तो मेंस में हम लोग जो 5 लोग हैं सब लोग अपने अपने सब्जेक्ट में आप वो कराने वाले हैं, वो भी फाउंडेशन के क्लासेस के हिसाब से। कैसे? फाउंडेशन जो बिल्कुल आप जीरो है ना, तब भी आप बहुत अच्छा सीख जाएंगे agriculture में। इसके बाद में बेटा आपको इसमें टेस्ट सीरीज हो गई, वो आपको मिलने वाली है। साथ में आपको एस agriculture की ई बुक है जो, वो भी मिलने वाली है। तो जो बच्चे इंटरेस्टेड है इस बैच में इनरोल कर सकते हैं by using code Y seven eight three A. क्या यूज करेंगे? Y seven eight three A. Code लगाना नहीं भूलेंगे, जब तक कोड नहीं लगाओगे मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। आप M P R U, NABARD grade A, M P R U, U P triple S C या फिर I B P S S O किसी के बैच में इनरोल हो सकते हैं। अगर आप agriculture महापैक में इंटरेस्टेड हैं, यानी आप सारे बैचेस एक साथ तैयारी कर सकते हैं, सारे सारे क्लासेस को एक साथ ले सकते हैं agriculture महापैक के साथ में। महापैक जो है बेटा, इसमें सारी चीज़ें आपको दो साल के लिए मिलने वाली हैं। जब आप इसमें डबल वैलिडिटी होगी तो आपको दो साल तक सारी चीज़ें आपको सारे बैचेस में आप इनरोल्ड रहोगे, जो भी बैचेस नए आते हैं और चाहे जितने भी agriculture के सब्जेक्ट हो सभी में, ठीक है। तो इसमें आप इनरोल कर सकते हो। अगर आपको लगता है आप हमसे बात करना चाहते हो तो हम एक बार आपको बता देते हैं। जैसे आपको अगर मेरे सब्जेक्ट पढ़ने जो हम यहाँ पढ़ाते हैं, crop physiology, forestry, agriculture engineering, meteorology, apiculture, sericulture, lacticulture और फिशरीज, ये फाउंडेशन क्लास जो है हमारी अलग सेपरेट नौ तारीख से स्टार्ट हो रही है। इसमें इनरोल कर सकते हो Y seven eight three A के साथ में। ये भी बैच जो है दस से ग्यारह बजे सुबह रहने वाला है। ये फाउंडेशन की क्लास रहेगी, इसमें भी मजा आएगा। अगर आपको बात करना है, कोई बस डाउट आता है तो आप पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक, यहाँ पर आपको मोर ऑप्शन मिलेगा, मोर पे क्लिक करना, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पर ये Sudhanshu Omar करके लिखा है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ से आप यहाँ पहुंच जाओगे और यहाँ पर आप जो है अपने ऐप को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करके यहाँ agriculture सिलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको नीचे चार ऑप्शन दिखेंगे, इसमें आप कम्युनिटी को सिलेक्ट कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद में एक्सप्लोर ग्रुप पे जाना। एक्सप्लोर ग्रुप पे जैसे ही जाओगे आपको कुछ यहाँ पर ऐसे दिख जाएगा और यहाँ पर आप हमसे बात कर सकते हो। कोई भी डाउट है आप हमसे पूछ सकते हो, ठीक है। हाँ, अगर किसी बच्चे को कोई डाउट आता है तो आप हमसे बराबर मिल सकते हो। एक बार चेक कर लेना आपका जो कोड है वो इस समय एक्टिवेट है कि नहीं है, इस समय डबल वैलिडिटी इट में की चली गई हो, ठीक है, एक बार देख लेंगे। जैसे ही आप क्या करेंगे, आप ऐप को डाउनलोड करेंगे। ऐप को डाउनलोड करने के बाद में जैसे ही आप अपने कोर्सेज को सिलेक्ट करते हो, यहाँ पर ऑल कोर्सेज लिख के आएगा, आप agriculture को सिलेक्ट कर लेना। यहाँ पर I B P S A F O select कर लेना। सिलेक्ट करने के बाद में ये बैच आपको दिख रहा है जो अभी नया नया स्टार्ट होने वाला है नौ जून से। इसमें बारह महीने की वैलिडिटी है, इस समय डबल वैलिडिटी तो नहीं है। बाय नाउ पे जाओगे, बाय नाउ पे जाने के बाद में यहाँ पर कूपन कोड लगाना है Y seven eight three A. तो जैसे ही बेटा आप लगाओगे आपको यहाँ पर सेवेंटी सेवन परसेंट ही ऑफ मिलेगा, यानी कि अभी ए एक्टिव नहीं है। अभी मंथ एंड सेल थी तो उसमें ए एक्टिवेट था। तो ये आपको बेटा ये नियर अबाउट सैंतीस सौ का पड़ेगा। लेकिन जैसे ही आप इसमें क्या करोगे, जैसे ही इसमें आप कॉइन्स यूज करोगे तो और आपको एक परसेंट के लगभग ऑफ हो जाएगा। ये लगभग आपको फिर बैच नियर अबाउट वही है कि पैंतीस सौ का पड़ेगा, पैंतीस सौ रुपये में इनरोल हो सकते हो आप, और इसमें आपको प्री मेंस और साथ में एस agriculture टेस्ट सीरीज सब कुछ मिलने वाला है, आप इसमें इनरोल हो जाइए, ठीक है। चलिए राधे राधे, बाय बाय, टेक केयर। तब तक के लिए ख्याल रखेंगे, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप अपना काम करते रहिए, पढ़ाई को अच्छे से करते रहिए। डम्पी सिंह कह रहे हैं सर बारह सौ पचास में नहीं मिल रहा है एम पी आर यू का सेम कोड से भी। तो अभी बेटा एक बार, अभी तो इन मंथ एंड सेल थी तब तो ये चल रहा था बारह सौ पचास का, अब ए एक्टिवेट नहीं है, ए एक्टिवेट नहीं तो ये आपको लगभग तेरह सौ से तेरह सौ पचास के बीच में पड़ेगा, ठीक है ना। अब इसमें इनरोल कर सकते हैं क्योंकि अभी एक्टिवेट ए नहीं है, जब हमने बताया था आपको तब आपने इनरोल नहीं किया, ठीक है। चलो दोबारा ऑफर जब तक आएगा तब तक आपका बैच काफी आगे निकल जाएगा। अब ये पता नहीं होता है, जब आए तब हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, ठीक है। चलिए Radhe Radhe, thank you to all, love you to all. अपना ख्याल रखेंगे, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।